हे फ्रेंड्स, तो काफ़ी क्विक रिव्यू में बात करेंगे Yeh Kaali Kaali Ankhein के Season 2 की, जिसके पहले सीजन का मैं उतना दीवाना नहीं था क्योंकि ऑलरेडी उस रिव्यू में मैंने सारी की सारी जानकारी डाल रखी थी कि वो शो मेरे लिए उस लेवल का वर्क क्यों नहीं कर पाया था, जिसका रिव्यू आपको ऊपर यही कहीं दिए गए आई बटन पर दिख रहा होगा। जिसे छोड़ अब इसके Season 2 की बात की जाए तो सबसे पहले अगर कहानी की बात करूँ तो सीजन 1 की कहानी की कंटिन्यूएशन वही वन साइड वाला लव यहाँ पर भी कंटिन्यू किया जा रहा है, लेकिन अब उसमें कई सारी चीज़ों को भी ऐड किया गया है, खास करके I think Gurmeet नामी है उनके कैरेक्टर को, जो कैरेक्टर इंटरनेशनली वाइब लेकर के आता है इस शो में, जो कि डेफिनेटली कहानी की माँ और बहन को एक करवाने का ही काम करता है, जो कि हर बार करके ये मेकर्स अपने शो के साथ में ज्यादातर तो करते ही है। जिसके पहले सीजन को देखने के बाद मैंने सोचा था कि इसके Season 2 पर नजर बिल्कुल भी नहीं डालूंगा, लेकिन हाँ वो कहते हैं ना कि व्यूज के चक्कर में ये काम करवाते हुए मेरे समय की भाई साहब ऐसी बैंड बजवाई कि अब इस शो से डर लगने लगा है कि मैं इसके आगे के तीसरे सीजन का वेट भी करूँ या नहीं। जी हाँ, मेकर्स की तरफ से टोटल 6 एपिसोड्स दिए गए हैं, वो भी 40 मिनट के। हालांकि पहले सीजन में 8 एपिसोड थे, जो कि डेफिनेटली अच्छा खासा टाइम कंज्यूम करते हैं। यहाँ पर भी ये शो शुरुआत के पहले एपिसोड में तो अपनी कहानी यानी कि पारी बहुत ही अच्छे से खेलते हुए इस बात की उम्मीद देता है कि मेकर्स पहले सीजन की तरह अच्छी रूट पर आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन उसके बाद फिर जब ये शो सीधे डिक्लाइन होना शुरू होता है, यानी खिचड़ी बना करके देता है, उससे जैसे तैसे कर कर ये शो लास्ट के आखिरी एपिसोड में संभलने की कोशिश करता है, क्योंकि सीजन 3 का हिंट देना था, जिसमें नो डाउट हर बार की तरह एक्टर्स भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस देते हुए शो को बस पुरानी वाइब पर ही ले जाते हुए कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहे थे, जो कि डेफिनेटली शो की राइटिंग के चलते बिल्कुल भी नहीं हो पाई। ऊपर से अगर आपने पहला सीजन नहीं देखा है तो Netflix इंडिया वालों ने यूट्यूब पर 5 से 6 मिनट के आसपास की रिकेप वीडियो खुद ही बना करके डाल रखी है, वो आप देख लेना अगर आपका इंटरेस्ट इसके Season 2 देखने में है तो, वरना मेरी सलाह तो दूर रहने की ही रहेगी, जिस पर Netflix वाले ने अच्छे खासे पैसे खर्च कर कर इस पूरी टीम को, जो कि राइटिंग के डिपार्टमेंट में अच्छा काम करती है, उन्हें शो बनाने के लिए एक हिसाब से देकर के बर्बाद ही किया है, क्योंकि अनदेखी को लेकर के मेकर्स की तरफ से सीजन 1 में बहुत ही अच्छी अप्रोच डाली गई थी, लेकिन Season 2 टट्टी था, जिसके बाद जाकर के उस शो का पैकअप अच्छे क्रिटिसिज्म मिलने के बाद उन लोगों ने किया था। लेकिन यहाँ पर वो काम मुझे दूर दूर तक इसलिए नजर नहीं आ रहा था क्योंकि शायद से ये शो राइटिंग में उसी शो के आसपास गया था, यानी कुछ भी दिखाओ कुछ भी चलेगा, उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए I hope जिसमें मेकर सीजन 3 के लिए अच्छी खासी राइटिंग लिख करके बैठे होंगे, क्योंकि अब Season 2 के चलते डेफिनेटली शो को बहुत ही ज्यादा क्रिटिसाइज किया जाएगा, क्योंकि अगर राइटिंग और शो ही खराब हो, जिसमें भले से ही अच्छे से अच्छा प्रोडक्शन वर्क क्यों ना डाला गया हो, जहां पर ये शो ग्रैंड दिखने की जो कोशिश करता है तो उसे मैं काफी अच्छे खासे बजट में बनाया गया सीरियल कहूंगा, जिसके एक्शंस बहुत ही बुरे हैं। बाकी सिचुएशन बस खिचड़ी बना दो वही थी। यानी पूरे वीडियो में मैं आपको यही कह रहा हूँ कि टाइम देने की जरूरत है नहीं, जो कि डेफिनेटली ये Season 2 बर्बाद भी करता है। इसलिए अब आपके समय को बिल्कुल भी ना बर्बाद करते हुए सीधे मुद्दे की बात करूँ तो शो मास ऑडियंस की नजर में बी की कैटेगरी डिजर्व करेगा, तो वहीं क्रिटिक्स इस शो को मैं कह सकता हूँ कि सी प्लस की कैटेगरी में रखेंगे। तो बात करूँ मेरी तो इस घटिया से बेकार से बिखरे हुए खिचड़ी वाले शो को, जहाँ सीजन 1 को बस मैंने टाइम पास के चलते ही देखा था, तो यहाँ पर इसे मैं टाइम वेस्ट की कैटेगरी में डाल करके वो सी वाली रेटिंग है ना वही दूंगा, क्योंकि डेफिनेटली इस सीजन ने तो ऑडियंस का सी बनाते हुए ही हाँ आप समझ जाओ कि क्या काटा है। बाकी फिर क्या, मैं हूँ Aziz, movies talk show channel like share subscribe भूलना मत, मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.